दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको new full screen status logo बनाना सिखाने वाला हूं, जो कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। आप किस तरीके से बनाएंगे आज के इस वीडियो में आपको कंप्लीट स्टेप बाय स्टेप सिखाने वाला हूं pixellab एप्लीकेशन से। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आपका कोई भी सवाल है तो इस वीडियो के नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। अगर आप मुझसे कुछ भी पर्सनल पूछना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, जहां पर मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा।
आज को मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर सबसे पहले आप ओपन करेंगे अपने मोबाइल में pixellab एप्लीकेशन को। जो भी मटेरियल इसमें यूज होगा वो सारा मैं आपको कंप्लीट दे दूंगा। वीडियो थोड़ी बहुत लंबी होगी, इसलिए मैं थोड़ा आपको स्टेप बाय स्टेप थोड़ा जल्दी से बताने की कोशिश करूंगा, क्योंकि आपका भी ज़्यादा टाइम ख़राब नहीं होगा। कैंसिल पर आप क्लिक करेंगे, फोन नंबर वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, फ्रॉम गैलरी पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको सबसे पहले एक बैकग्राउंड ऐड कर लेना है, जो कि इस तरह का आपको मिल जाएगा। उसके बाद आपको राइट पर क्लिक कर देना है। ये न्यू टेक्स्ट है, इसको आप इस तरीके से रोटेट करेंगे और आप इसको यहाँ पर डबल टैप करेंगे। इसके अंदर आपका जो भी नेम है उसका जो भी अगला शब्द है वो आप यहाँ पर लिखेंगे। जैसे मेरा नाम है अभय, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ ए, उसके बाद ओके। यहाँ पर सेट करेंगे सही तरीके, बड़ा करेंगे, यहाँ पर सेट करेंगे, ए पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको इसके अंदर अलग फॉन्ट अप्लाई करना होगा, फॉन्ट पर क्लिक करेंगे, जो भी फॉन्ट इसमें यूज करना है वो फॉन्ट मैं आपको दे दूंगा। उसके बाद आप ये वाला फॉन्ट यहाँ पर अप्लाई करेंगे, उसके बाद ओके। ओके करने के बाद आपका नेम इस तरीके से आ जाएगा। इसको हल्का सा बड़ा कर लेंगे। उसके बाद जस्ट आप साइड में टैप करेंगे, यहाँ पर प्लस पर क्लिक करेंगे नीचे टेक्स्ट पर, उसके बाद न्यू टेक्स्ट आ जाएगा। इसको आप रोटेट कर लेंगे 90 डिग्री और इसके बड़ा करेंगे, इसके अंदर डबल टैप करेंगे, इसके अंदर नाम लिखेंगे जो भी आगे आपका जो भी नेम है। जैसे आपके अगर आपका आप नेम है संजय, अभय, जो भी आपका नेम है, जैसा मेरा नाम है अभय, तो मैं यहाँ पर एक को बड़ा रख लेता हूँ, बाकी का जो नेम है मेरा उसको मैं पीछे लिख देता हूँ छोटे शब्दों में, तो वो नाम आपको यहाँ पर लिख देना। मैंने ए तो लिख दिया, अब मैं यहाँ पर लिख देता हूँ बी एच ए वाई, ठीक है। आपको अपने नेम को कैपिटल के अंदर लिखना है। उसके बाद ओके करेंगे, नेम आपका यहाँ पर आ जाएगा। इसको यहाँ पर सेट करेंगे, साइड में स्लाइड करना है, फॉन्ट पर आपको क्लिक करना है, ये वाला फॉन्ट आप अप्लाई करेंगे। उसके बाद ओके, आपका नेम इस तरीके से आ जाएगा। आप अपने अपने नेम को यहाँ पर सेट कर लेंगे और ये जो नेम है ए, इसको ज़्यादा बड़ा है तो इसको आप परफेक्ट छोटा कर लेंगे। उसके बाद साइड में स्लाइड करेंगे, इसको हल्का सा इंक्रीज कर लेंगे। उसके बाद राइट, और आप इसको नेम को जस्ट इसके पास में सेट कर देंगे, बिल्कुल बरोबर नेम लगना चाहिए, ठीक है। अब आपको इसके अंदर शेप डालनी होगी, तो पहले आप नेम को ऊपर से क्लिक करके लॉक कर देंगे, हिलेंगे नहीं उधर उधर। और उसके बाद आपको बीच में क्लिक करना है, शेप पर आप क्लिक करेंगे, एक शेप आ जाएगी, राइट पर आप क्लिक करेंगे, ऊपर से जूम करेंगे और यहाँ पर शेप को छोटा सा करेंगे इस तरीके से, और छोटा करेंगे। आप शेप को यहाँ पर बिल्कुल पास में सेट करेंगे, यहाँ पर ए है तो यहाँ पर आप सेट कर देंगे शेप को और इसको आप जूम करेंगे, बिल्कुल सही तरीके से सेट कर देंगे शेप को, ठीक है।
सेट करने के बाद आपको इसको कॉपी कर लेना है, सेम शेप आ जाएगी। एक शेप को आप ऊपर ले लेंगे, इसकी लंबाई को थोड़ा इंक्रीज कर लेंगे, ऊपर से खींचेंगे और इसको भी छोटा करेंगे। जस्ट आप इसके पास में बिल्कुल सही तरीके से सेट करेंगे इस शेप को। तो इस तरीके से यहाँ पर ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही है। इस शेप को आप और छोटा सा कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर कॉपी करेंगे, सेम शेप आ जाएगी। इस शेप को आप ऊपर ले लेंगे, ठीक है। यहाँ पर आपको रोटेट कर लेना है और इस शेप को आप ऊपर सेट कर देंगे। इसकी लंबाई इस तरीके से इंक्रीज कर लेंगे और इसको छोटा करेंगे और ऊपर यहाँ पर इस लाइनें लाइनें जो है ये बिल्कुल मैच होनी चाहिए ताकि कॉर्नर से सही से दिखेगा हमारा लोगो। तो यहाँ पर ऊपर वाली लाइन भी बिल्कुल परफेक्ट सेट हो चुकी है, बट थोड़ी मुझे बड़ी लग रही है तो मैं इसको जूम करके सही से छोटी कर लेता हूँ। ज़्यादा छोटी छोटी भी आपको नहीं रखनी है, बट सेम साइज आपको रख लेनी है इस तरीके से, ठीक है। तो ये देखने में बहुत ही ज़्यादा प्रोफेशनल लग रही है। उसके बाद आपको साइड में टैप करना, बीच में इंपोर्ट पर आप क्लिक करेंगे, आपको ये वाली लाइन मिल जाएगी, इसे सिलेक्ट करेंगे, इसको रोटेट करेंगे इस तरफ से। उसके बाद राइट साइड में स्लाइड करना है, यहाँ पर आप इरेजर कलर पर क्लिक करेंगे, इसको इनेबल करेंगे। यहाँ पर आप बीच में क्लिक करेंगे, यहाँ पर एक पॉइंट आ जाएगा, इसको ब्लैक कलर पर ले जाने के बाद राइट पर क्लिक करेंगे, ब्लैक कलर हट जाएगा। ये जो लाइन है इसको आप हल्का सा इंक्रीज कर लेंगे इतना। उसके बाद राइट साइड में स्लाइड करना है, कलर पर आप क्लिक करेंगे, इसको इनेबल करेंगे, इसके अंदर वाइट कलर सेलेक्ट करेंगे और राइट पर क्लिक करेंगे। शेप को आप छोटा करेंगे और जस्ट आपका जो मुंह यहाँ पर छूट रहा है लाइन वाला, इसके आगे आप बिल्कुल सही तरीके से मैच कराएंगे तो रियलिटी लुक आना चाहिए। इस तरीके से आप इसको परफेक्ट सेट करेंगे, जो कि बहुत ही ज़्यादा प्रोफेशनल लगेगा आराम से देखने में। तो इस तरीके से ये सेट हो चुकी है, ठीक है। इस तरीके से आपको सेट कर लेना। उसके बाद आगे आ जाएंगे तो यहाँ पर देखते हैं लाइन बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग चुकी है, लेकिन इस लाइन की जो लंबाई है वो कम लग रही है, उससे हम लंबाई को इंक्रीज करेंगे। तो हम इसको जूम करते हैं और इसकी लंबाई को इंक्रीज कर लेते हैं थोड़ा सा, इसको थोड़ा आगे ले लेते हैं यहाँ पर और इसकी लंबाई को यहाँ से इंक्रीज कर लेते हैं। उसके बाद इसको छोटा कर लेते हैं वापस जितनी थी और इसको भी जूम करके फिट वापस सेट कर देते हैं सही तरीके से। उसके बाद आप आगे आ जाएंगे तो इस तरीके से आपकी शेप कंप्लीट हो जाएगी। ऊपर आप क्लिक करेंगे, नीचे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको नेम को छोड़ने के बाद नेम को नहीं सिलेक्ट करना है, बाकी सभी शेप को आप सिलेक्ट करेंगे, नीचे क्लिक करेंगे और यहाँ पर इसको ओके कर देंगे तो ये सभी शेप एक हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद आगे आ जाएंगे, नीचे आपको कॉपी पर क्लिक करना है और ये शेप आ जाएगी नीचे। तो इसको आप इस तरीके से रोटेट करेंगे शेप को इस तरीके से 90 डिग्री। उसके बाद जस्ट आपका जो नेम ख़त्म हो रहा है उसके नीचे आप शेप को सेट करेंगे। इस तरीके से मैं इसको सेट कर लेता हूँ और ऊपर वाले को भी अगर आपके हिसाब से अगर आप चाहते हैं तो आप अपने हिसाब से सही तरीके से सेट कर सकते हैं। लंबाई इधर उधर इंक्रीज करना कम करना, तो इस तरीके से और भी ज़्यादा प्रोफेशनल लगेगा। यहाँ पर आप जूम करेंगे और अपने नेम को सही तरीके से सेट करेंगे कॉर्नर पर यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद आगे आएंगे तो नहीं आपका नेम यहाँ पर देखने में बहुत ही ज़्यादा प्रोफेशनल लगेगा। अब आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको नाम लिखना है। यहाँ पर जो भी आप नाम लिखना चाहते हैं, अभय क्रिएशन, अभय एडिट्स, जो भी आप लिखना चाहते हैं वो नाम आप लिखेंगे। ऊपर करेंगे टैग पर क्लिक करेंगे, न्यू टैग आ जाएगा। इसको आप रोटेट करेंगे इस तरीके से। उसके बाद इसमें डबल टैप करेंगे, यहाँ पर आप नाम लिखेंगे, जो भी नाम आप लिखना चाहते हैं, क्रिएशन, एडिट्स या फिर अदर। मैं यहाँ पर एग्जाम्पल लिख देता हूँ status किंग। उसके बाद आप ओके करेंगे। अब इसके अंदर अलग फॉन्ट अप्लाई करेंगे, ए पर क्लिक करेंगे, साइड में स्लाइड करेंगे और फॉन्ट पर क्लिक करेंगे। अगर मैं यहाँ पर फॉन्ट, अगर ये वाला फॉन्ट अगर आपको नहीं देता हूँ तो आप ये वाला फॉन्ट भी अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद ओके करेंगे। यहाँ पर आप अपने नेम को कैपिटल के अंदर लिखेंगे। यहाँ पर किंग को मैंने छोटा लिखा था, status को मैंने बड़ा अक्षरों में लिखा था। कैपिटल में आप अपने नेम को लिखेंगे। उसके बाद ओके करेंगे, ओके करेंगे। उसके बाद आप इसको साइड में स्लाइड करेंगे। यहाँ पर आपको क्लिक करना है, सॉरी बीच में क्लिक करेंगे, इसको इंक्रीज करेंगे। उसके बाद राइट नेम को बिल्कुल छोटा सा करेंगे और यहाँ पर सेट कर देंगे। अगर आपके पास अच्छा फ़ॉन्ट हो तो वो भी अप्लाई कर सकते हो, बट ये भी बहुत ही ज़्यादा प्रोफेशनल लग रहा है। इस तरीके से सेट कर लेंगे। देखिए हमारा लोगो तो मैक्सिमम पूरा कंप्लीट हो चुका है। नीचे हमें कुछ वाटरमार्क ऐड करने होंगे, तो उससे पहले हम लोगो को ऊपर सेट कर देते हैं। तो ऊपर आप क्लिक करेंगे, इन सभी को सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद नीचे क्लिक करेंगे यहाँ पर, उसके बाद ओके, सब पूरा जो लोगो वो एक हो जाएगा। इसको आप बिल्कुल बीच में सेट कर लेंगे। ए बिल्कुल यहाँ पर सेट करने के बाद बीच में क्लिक करेंगे, इंपोर्ट पर आपको क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर यूट्यूब का, इंस्टाग्राम का, Facebook का और अपने Telegram Channel का लोगो आप ऐड करेंगे। आप जिसका भी लोगो ऐड करना चाहते हैं, मैं आपको चारों लोगो दे दूंगा, वो उसके हिसाब से आप ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले यूट्यूब का सिलेक्ट कर लेता हूँ, इसको आप रोटेट करेंगे। उसके बाद राइट लोगो को आप छोटा करेंगे। लोगो के अंदर एक प्रॉब्लम है, पीएनजी के अंदर तो आपको मिल जाएगा, बट जो ये लिखा हुआ है ट्यूब, इसके अंदर वाइट कलर है। इसको हटाने के लिए हमें यहाँ पर साइड में स्लाइड करना होगा, इरेज कलर पर क्लिक करेंगे, इसको इनेबल कर देंगे। उसके बाद राइट, कुछ भी चेंज नहीं करना है। लोगो को बिल्कुल छोटा करेंगे और यहाँ से जूम करेंगे। पहले हम सारे लोगों को ऐड कर लेते हैं, तीनों लोगों को, उसके बाद उनकी साइज को सेम मैच करा लेते हैं, उसके बाद छोटा बड़ा कर लेंगे आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं है। साइड में टैप करेंगे, बीच में इंपोर्ट पर क्लिक करेंगे, इंस्टाग्राम सॉरी टेलीग्राम के लोगों को सिलेक्ट करेंगे और रोटेट करेंगे। उसके बाद राइट, इसके अंदर आपको मिलेगा ब्लैक बैकग्राउंड, उसको आप हटाएंगे, लोगों को आप पहले छोटा कर लेंगे यहाँ पर। उसके बाद साइड में स्लाइड करेंगे, इरेज कलर पर आपको क्लिक करना है, इसको इनेबल करेंगे। यहाँ पर पॉइंट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर एक पॉइंट आ जाएगा ब्लैक कलर पर ले जाने के बाद राइट पर क्लिक कर देना है, ब्लैक कलर हट जाएगा। उसके बाद राइट, यहाँ पर अपने लोगों को बिल्कुल यूट्यूब के लोगों के बरोबर, यानी कि साइज सभी लोगों की सेम ही आपको रखनी है। उसके बाद आप यहाँ पर कॉपी पर क्लिक करेंगे, सेम लोगो आ जाएगा, इसको आप यहाँ पर सेट करेंगे और रीसेलेक्ट पर आपको क्लिक करना है। इंस्टाग्राम का लोगो सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद राइट, इसके अंदर ऑटोमेटिक ब्लैक बैकग्राउंड था, वो हट जाएगा, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है हटाने की। इस लोगो को सिंपल सा आप छोटा करेंगे और इसी लोगो को जस्ट पास में आप परफेक्ट सेट करेंगे यहाँ पर, ठीक है। इस तरीके से होने के बाद ऊपर आपको क्लिक करना है, नीचे क्लिक करेंगे, तीनों लोगों को सिलेक्ट करेंगे, नीचे क्लिक करेंगे और उसके बाद ओके। तीनों लोगो एक हो चुके हैं। अब आप इसको आराम से परफेक्ट तरीके से सेट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पर अगर आप अब ये लोगों के आगे जो भी आप अपना नाम लिखना चाहते हैं, जैसे जैसे मैंने अब पे ऊपर लिखा है अभय स्टेटस किंग, तो आप पूरा नेम भी यहाँ पर नीचे लिख सकते हैं। पर क्लिक करता हूँ, टैग पर क्लिक करता हूँ, तो आप न्यू टैग पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर जो भी आप नीचे नाम लिखना चाहते हैं लिख देंगे। यहाँ पर मैं एग्जाम्पल लिख देता हूँ फॉलो मी। उसके बाद ओके पर आप क्लिक करेंगे, ए पर क्लिक करना है, साइड में स्लाइड करना है, फॉन्ट पर आप क्लिक करेंगे, रिसेंट पर क्लिक करेंगे, ये वाला फॉन्ट आप अप्लाई करेंगे। उसके बाद ओके, यहाँ पर अपने नेम को आ, मतलब थोड़ा बढ़ा लेंगे तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद इसकी साइज को इंक्रीज करेंगे यहाँ से, उसके बाद राइट और फॉलो मी को बिल्कुल इसके पास में सेट करेंगे सही तरीके से। यहाँ पर ये हो चुका है सेट। उसके बाद ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप नीचे क्लिक करेंगे, लोगो सिलेक्ट करेंगे, फॉलो मी को सिलेक्ट करेंगे, नीचे क्लिक करेंगे, उसके बाद ओके। उसके बाद इन तीनों नेम को जो नेम है आपको सभी की साइज सेम रख लेनी है इस तरीके से। तो अब हमको इसके अंदर कलर डालना होगा। कलर डालने के लिए क्या करेंगे, ऊपर क्लिक करेंगे, दोनों को सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद ओके, यानी कि पूरा जो लोगो है वो हमारा एक हो चुका है। अब आप आगे आएंगे, यहाँ पर आपको मैं अलग से भी कलर दे दूंगा। अगर आपको अंदर से सेट करना नहीं आता तो मैं आपको अलग से भी दे दूंगा, लेकिन अंदर से सेट करने के लिए आप क्या करेंगे, बीच में क्लिक करेंगे, साइड में स्लाइड करेंगे, कलर पर क्लिक करेंगे, इसको इनेबल करेंगे। यहाँ पर आप ये वाला कलर सेलेक्ट कर लेंगे जो कि आपको यहाँ पर लास्ट में मिल जाएगा। आप लास्ट में स्लाइड करेंगे, ये वाला कलर आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको प्लस पर क्लिक करना है, इसको आप कम कर लेंगे इस तरीके से। उसके बाद ओके, तो यहाँ पर ये वही, वही कलर आ जाएगा जो कि मैं अभी आपको देने वाला हूँ। तो आप उसी कलर को सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद राइट, राइट करने के बाद आपको साइड में स्लाइड करना है। यहाँ पर आप इसको इनेबल कर देंगे और इसको आप रख लेंगे नब्बे डिग्री, आपके हिसाब से जो भी आप रखना चाहते हैं रख सकते हैं। नब्बे डिग्री में परफेक्ट रहता है। उसके बाद आप नीचे इसको हल्का सा इंक्रीज करेंगे और इस लाइन को थोड़ा सा इंक्रीज करेंगे, लास्ट वाली लाइन को थोड़ा सा कम कर लेंगे आपके साथ। उसके बाद राइट, तो यहाँ पर आपका नेम परफेक्ट प्रोफेशनल सेट हो चुका है। अब आप क्या करेंगे, इस नेम पर क्लिक करेंगे, साइड में स्लाइड करेंगे, इसका साइडो यहाँ से इनेबल कर देंगे। इसके अंदर ब्लैक कलर सेलेक्ट होना चाहिए साइडों के अंदर। उसके बाद राइट, लोगो आपका पूरी तरीके से यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अब आपको एक पीएनजी फ्रेम ऐड करनी होगी जो कि एक ब्लैक कलर के अंदर है। पहले आप यहाँ पर क्लिक करेंगे लास्ट में, यहाँ पर इसको आप इनेबल कर देंगे, इसके अंदर ब्लैक कलर सेलेक्ट रखेंगे, इस लाइन को हल्का सा कम करेंगे। उसके बाद राइट साइड में टैप करेंगे, बीच में क्लिक करेंगे, इंपोर्ट पर आपको क्लिक करना है। इस तरह की शेप मिल जाएगी, इसको सेलेक्ट करेंगे जो कि ब्लैक कलर है। उसके बाद राइट, तो इसको आप यहाँ पर सेट करेंगे। उसके बाद इसको कॉपी करेंगे, इसको रोटेट करेंगे इस तरीके से।
और इसको रोटेट करेंगे। उसके बाद इसको यहाँ पर सेट कर देंगे। अब आपका लोगो पूरी तरीके से कंप्लीट है। शेयर वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, डिफ़ॉल्ट पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको अल्ट्रा पर क्लिक करना है, उसके बाद सेव टू गैलरी पर आप क्लिक कर देंगे। अगर आपका लोगो ज़्यादा बड़ा दिखता है तो आप अपने लोगो को छोटा कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर अपने लोगो को आप अपने अकॉर्डिंग छोटा या बड़ा सेट कर सकते हैं। यहाँ पर आपका लोगो पूरी तरीके से कंप्लीट है।